जैहिन प्यारे बच्चों, आपका हर्दिक अभिनंदन है भारत्वस क्लासेस में प्यारे बच्चों, आज हम लोग कच्छा 3, JCRT, विसे हिंदी, भासांजली पार्ट पुस्तक में अध्याय 4 के प्रस्मुत्र को करेंगे तो आप लोगों ने यह पार्ट पढ़ा होगा, इस पार्ट का नाम है मेरी टोपी, तेरी टोपी मैं इस पार्ट के बारे में आपको समझा देता हूँ, देखिए, एक टोपी वाला होता है, इसका नाम होता है गोपी वह गाउं में टोपियां बेचा करता था एक बार क्या होता है? वो अपनी गठरी टोपियों से भर कर गाउं में बेचने जा रहा था चलते चलते वह ठक जाता है एक पेड़ के नीचे आराम करने लगता है जब वह आराम करने लगता है तो उसे नीन आ जाती है और वो सो जाता है अब उसी पेड़ पे बहुत सारे बंदर रहते थे अचानक एक नन्हा बंदर उतरता है और गोपी की गठरी से एक टोपी निकाल कर देखने लगता है तो इसी परकार सारे बंदर आते हैं और सारे गटरियों से टोपी निकाल निकाल कर उलट पलट कर देखने लगते हैं ऐसे में गोपी को गोपी की जिननीद है वो खुल जाती है वो देखता है कि सारे बंदरों के हाथ में टोपी है अब क्या करते हैं सारे बंदरों ने देखा कि गोपी या टोपी जो है अपने सीर में लगाया हुआ है तो सारे बंदर भी टोपी अपने सीर में लगा लेते हैं और बहुत ही खुश हो जाते हैं पेड़ों पर उच्छलने कुजने लगते हैं गोपी उसे टोपी मांगता है तरह तरह के इसारे करता है लेकिन बंदर उसे टोपी नहीं देते हैं अब क्या करता है गोपी ठक कर निरास बेढ़ जाता है और अपनी टोपी सर से उतार कर फेकता है ऐसा करने पर नन्हा बंदर भी अपना टोपी सर से उतार कर फेकता है सारे बंदर भी टोपी उतार कर फेक देते हैं गोपी टोपी को उठायता है गटरी में भरता है उस फिरा वहां से चला जाता है तीक है यही इसका कहानी था चलिए अब हम लोग देखते हैं इसके प्रशन उतर तो प्रशन उतर में आपको पहला प्रशन यहां दे रखा है बच्चा टोपियां कैसी कैसी होती है तो टोपियां कैसी कैसी होती है हमें टोपियों के रंग लिखने है तो यहां लिखेंगे टोपियां, लाल, पिली, काली, सफेद, नीले रंग की होती है बताइए आपको किस रंग की टोपी पशंद है? आपको? Very good खा है सीर पर टोपी के अलावा और क्या ग्या पहना जाता है तो यहां हम लोग लिखेंगे आप लोग लिखेंगे, पैंसिल से लिखेगा किस सेर पर पगड़ी, मुखोठा भी पहनते है ठीक है? आप लोग बच्ची हो तो आप लोग हैर बेंड भी लगाते होंगे ठीक है बेटा? आप लोग हैर बेंड भी लगाते होंगे सर्वे गाप प्रस्न है आपको कैसी टॉपी पहनना अच्छा लगता है तो आपको कैसी टॉपी पहनना अच्छा लगता है बताइए तो यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो अपने मन पसंद रंग का लिखेंगे कि हाँ मुझे टॉपी पहनना बहुत अच्छा लगता है और किस रंग का लगता है वो आप लोग यहां रंग लिख लिजेगा ठीक है यहां पर आप लोग रंग लिख लिजेगा कि मुझे जिसे गुलाबी तो गुलाबी टौपी पहनना पसंद बहुत अच्छा लगता है मुझे नीली टोपी पहनना बहुत अच्छा लगता है मुझे सफेड टोपी पहनना बहुत अच्छा लगता है तो आप लोग यहाँ पे रंग लिख लिजेगा तीक है? गहाँ प्रश्न है क्या आपने बंदर को कभी कपड़े पहने देखा है यदि हाँ तो कहाँ तो आप लोग ने देखा होगा अप लोग यदि सरकस गए होंगे तो वहाँ पे बंदर कपड़े पहन कर तरह के कर्टब दिखाता है या पिर जब मदारी वाला बंदर को मचाने आता है तब वह बंदर को कभी फ्रॉक नाकर कभी टी-सर्ट और पेंट बेना कर लाता है और से डमरू के दुन पर नचाता है तरा-तरा के नाटक दिखाता है ठीक है लिखेंगे कि हाँ मैंने सरकस में देखा है ठीक है अंगा प्रश्ण है अगर बंदर अपनी टोप या नहीं फेकते तो गोपी क्या करता तो क्या करता वा निरास हो जाता वा कुछ नहीं कर सकता था बंदर पेड के उपर थे उचल पुद रहे थे वा निरास हो जाता चा में लिखेंगे यदि आप टोपी वाले होते तो बंदरों से टोपी पाने के लिए क्या क्या करते हम लोग भी उसी तरह करते हैं जिस पर गोपी किया था लिखेंगे यहाँ पर मैं भी गोपी की तरह करता यह अप लोग लिख लोगे बच्शा, चेलिए इसके बाद देखते हैं दूसेरा प्रशन next प्रश्ण यहां पे दे रखा है हमें उत्तर लिखना है पहला है गोपी क्या काम करता था हम लोगों ने पार्ट में देखा कि गोपी क्या कर रहा है टोपी बेच रहा है तो यहां लिखेंगे कि गोपी टोपियां बेचा करता था खा है गोपी राश्ते में क्यों रुख गया तो इसका एंसर आप लो लिखेंगे गोपी आराम करने राश्ते में रुख गया ठीक है गाप प्रश्ण है सबसे पहले टोपी किस ने निकाली तो सबसे पहले किस ने निकाली थी? नन्हे बंदर न तो लिखेंगे यहाँ पर नन्हे सबसे पहले नन्हे बंदर ने टोपी निकाली गाप प्रश्नियां पर है गोपी ने अपनी टोपियां बंदरों से कैसे वापस ली तो कैसे वापस लेता है लिखेंगे यहाँ पर गोपी ने अपनी टोपी सीर से उतार कर फैक दी बंदरों ने गोपी की नकल करके अपनी अपनी टोपियां जमीन पर फैक दी और गोपी को टोपी मिल गई यह आपको लिखना है फिर से मैं पढ़ दे रहा हूं गोपी ने अपनी टोपी सीर से उतार कर फेक दी बंदरों ने गोपी की नकल करकर अपने अपनी टोपियां जमीन पर फेक दी और गोपी को टोपी मिल गई यह लिख लिख लिखे बच्चा इसके बाद नेक्स्ट प्रस्ण है आपे दे रखा है कि हमें रिक्तस्थान को भरना यहाँ पे कुछ सब्द दी गए हैं इन सब्द को यहाँ पे हमें भरना है गोपी सहर से लाकर गावन बेशता था तो गोपी सहर से क्या लाकर बेशता था बताईए टोपियां लाकर बेशता था थोड़ी देर में गोपी को आ गई में तो एक भी टोपी नहीं थी किस में एक भी टोपी नहीं थी गट्री में यहाँ लिखेंगे गट्री में एक भी टोपी नहीं थी घाप प्रशन है गोपी ने टोपी उतारी तो गोपी ने टोपी कहां से उतारी सीर से उतारी यहाँ लिखेंगे नेया पर दे रखा है, नीचे दिये गए सब्दों को पाठ में खोजिये, उन सब्दों से बने वाइक को पढ़कर अपनी कोपी में लिखिये, जिसे गाउं, तो गाउंवाला पलग पढ़िएगा कि गोपी सहर से टोपिया लाकर गाउं में बेचा करता था, नन्हा, तो नन् गठरी, उसने गठरी सीर से उतारी, चाउंप, वा पेड की चाउंप में लेट गया, इकटा, बहुत सारे बंदर इकटा हो गएं, तो यहां सब्दों पाठ से खोज कर इसे लिखना है, इसके बाद आगे प्रस्ण दे रखा है, हमें यहां से लिखना है, जैसे आप लोग यहां से मिल गया है, लि में, तो डा और ली, क्या हो गया, डा ली, तो यहां हम लोग एक सार लिख देंगे, डा ली, जैसे ना, ना भी जाके मिला है, लि में, तो ना और ली, क्या हो गया, ना ली, वेरी गूड, बा और ली, क्या हो गया, बा ली, खा और ली, क्या हो गया काली, जा और ली क्या हो गया? जाली, ता और ली क्या हो गया? ताली, था और ली क्या हो गया? थाली तो यहां स्टाबलो भर लीजिए डाली, नाली, बाली, काली जाली, ताली, और थाली यहां भर लीजिए बच्चो तो चलिए इसके बाद नेक्स्ट प्रस्ण है हमें यहाँ पर अंतराक्षरी को आगे बढ़ाना जिससे आप लोग अंतराक्षरी कर खेलते हो गाना गाने वाला जिससे गाना कांत में ना आये तो ना से गाएंगे पाया तो पा से गाएंगे बाया तो बा से गाएंगे तो यह अब री है तो री से सब्द बनाएंगे री से क्या बनाएंगे री से हम लोग बनाएंगे री ना तीक है या फिर और भी सब्द बना सकते हैं री ता तीक है अब यहाँ पर ना है ना से फिर से सब्द बनाएंगे ना ली फिर ली है तो इसे आप लोगो बढ़ाता है, बढ़ाना है तो यहाँ से हम लोग यहाँ लिख देंगे री, न, ठीक है यहाँ पर दे रखा है कि प्रतेक समुह के बेमेल सब्द में घेरा लगाई है बेमेल सब्द क्या होता है? कि जो इस समुह में अलग हो पढ़ते हैं कि सब्द क्या-क्या है यह रखा है बंदर, सियार, भाग, कववा तो आप लोग यहाँ पे देखिए और बताए कि सब्द से अलग होने है बंदर भी जानवर है, सियार भी जानवर है, भाग भी जानवर है लेकिन कववा जानवर है, नहीं, कववा तो पंक्ची है, तो बस हमें कववा को घेरा लगा देना है, तीक है, इसे आप लोग लगा लिजिए, बाप प्रस्न है, थेला, टोपी, कुर्टा, कमीज, अब इसमें को शाल लग है, अब लोग सोचिए, देखिए, टोपी भी हम ल अलग है, सादे रखा है, थाली, गिलास, कुर्सी, कटोरा, अलग कौन सा, अप लोग बताइए, देखिए, थाली में भी हम लोग, थाली जो है, बरतन है, गिलास भी बरतन है, कटोरा भी बरतन है, लेकिन कुर्सी बरतन है, क्या, कुर्सी तो बरतन नहीं है, कुर्सी फरनि अभी मिलता है लिकिन फ्रत को दो पानी ऑलाइक कर देंगे ठीक है तो यह आप लूब कर लिए तो थैंक्यू बच्चो ये थे आपके प्रशन उत्तर भार्तवस क्लासेस पर नहीं होगा पर सबस्क्राइब किजएगा वीडियो का लाइक किजएगा और अपने दोस्तों को शेर किजएगा थेंकिए बच्चो नेक्स वीडियों से भी करेंगे पार्ट पांच की प्रस्मुचतर